प्रदेश को कैसे प्रोग्रेसिव तरीके से आगे रह जाए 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 इसमें दो सदस्से जजेपी के होंगे तीम प्रदेशना पार्टी की होंगे पंदरा दिन में दोनों पार्टीों का संकल पत्र है जंस्यव पत्र है उसका दिन करके और उसमें जो कॉमन चीजे हैं इंटो छाए ने रागू करेंगे और सी बातों का उलेत तो आम है गोर्णर साब के एड्रस में भी जामिल किया गया है और भी बाते हैं सब चीजे उसका सब्रावधान के और से रहेंगे सब्रावधान के और सी बातों का उलेत तो आम हैं गोर्णर साब के एड्रस में भी शामिल किया गया है और भी बाकिता सब चीजें उसका सब्रावधान देंगे और से तो मेरे को पता चरा है कवरपाल जी और एक और पूर विदायक इसके अंदर सदस्से रहेंगे और पांचों विदायक कुई उनका अपना राजनितिक तुद्वा है अलग अलग डिपार्टमेंट के साथ मिलकर परदेश को कैसे प्रोग्रेसिव तरीके से आगे लग जाए थे उसमें अपने कमिटी बना दी है श्री अनिर्विद जी की अधिक्स्ता में जिसमें दो सदस्य जजेपी के होंगे तीम अगेजितना पार्टी के होंगे उस 15 दिन में दोनों पार्टियों का संकल पत्र है ज एड्रस में भी शामीन किया गया है और भी वाकता है इस सब चीजे पुष्टा संपावधान के हम परदेश को कैसे प्रोग्रेसिव तरीके से आगे ले जाए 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 अगेजितना पार्टी के होंगे तीम अगेजितना पार्टी की होंगे 15 दिन में दोनों पार्टियों का संकल पत्र है जंसेवा पत्र है उसका अधिन करके और उसमें जो कॉमन चीजे हैं उनकों सबसे परने रागू कराएंगे और इसी बातों का उलेख तो आमाहिम हाग है कि वस्ता संपल्वान करेंगा है